दोस्तों, अगर आप एक यूपी Polytechnic entrance exam के स्टूडेंट हैं एंड प्रिपरेशन कर रहे हैं अपने एंट्रेंस एग्जाम को देने के लिए, सो आज आप इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो में हम बात करेंगे मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक के पार्ट 8 के बारे में। इसके पहले 7 पार्ट अपलोड हो चुका है, तो अगर आप उन सभी पार्ट्स को नहीं देखे हैं तो चैनल में जाके देख सकते हैं, या फिर इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको उन सभी वीडियोस का लिंक मिल जाएगा, तो आप इजीली वे में जाके उसको देख सकते हैं। फिलहाल दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में और इससे क्वेश्चन आपके काफ़ी बार एंट्रेंस में पूछे जा चुके हैं। सो दोस्तों, वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखिएगा एंड चैनल पर पहली बार आते हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए आने वाली सभी प्रिपरेशन से रिलेटेड वीडियोज़ की नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रोशन और स्वागत है आप सभी का Pandey ji Technical में। दोस्तों, टॉपिक कुछ ऐसी है कि हमारा भौतिक परिवर्तन और रासायनिक परिवर्तन से काफ़ी बार आपके एंट्रेंस में क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। तो हम दोनों को समझेंगे कि ये क्या है एंड इसके एग्जाम्पल को देखेंगे कि कौन-कौन से एग्जाम्पल इसके लिए सटीक बैठते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हमारा भौतिक परिवर्तन आता है फिजिकल चेंजेस, ठीक है। ये क्या होता है तो इसको हम इजली वे में समझते हैं। तो ये एक ऐसा परिवर्तन होता है जिनमें पदार्थों के स्वरूप एवं भौतिक गुण जो है वो अस्थायी परिवर्तन होता है, यानी कि स्थायी रूप से वो परिवर्तित नहीं हो जाता है। यानी कि अगर जो कुछ भी जो परिवर्तित होता है और परिवर्तन के पश्चात जो पदार्थ होता है उसे हम फिर से वही पदार्थ प्राप्त कर सकते हैं। अगर एग्जाम्पल के तौर पे देखें तो अगर हम बर्फ़ को पिघला के जल बना दें और जल को फिर से हम अगर बर्फ़ बनाना चाहें तो हम बर्फ़ बना सकते हैं। तो कहने का सेंस यही है कि वे पदार्थ जिनमें पदार्थों के स्वरूप एवं भौतिक गुण में अस्थायी परिवर्तन होता है, जबकि उनके भार तथा रासायनिक संगठन अपरिवर्तित रहते हैं। यह जाहिर सी बात है कि बर्फ़ का जितना भार होगा, अगर वो पानी में भी कन्वर्ट होगा तो उसका उतना ही भार होगा। तो कहने का यहाँ पे सेंस क्या बैठता है कि जबकि उनके भार तथा रासायनिक संगठन अपरिवर्तित रहे, यानी कि परिवर्तन न हो उसमें, अर्थात कोई नया पदार्थ नहीं बनता है, भौतिक परिवर्तन कहलाता है, फिजिकल चेंजेस कहलाता है। और अगर हम इसके एग्जाम्पल की बात करें तो विद्युत बल्ब का जलना, ये भी एक भौतिक परिवर्तन है, इसमें कोई नया पदार्थ नहीं बनता है, ठीक है। बर्फ़ का पिघलना, इसमें भी कोई नया पदार्थ नहीं बनता है, पानी ही होता है। बर्फ़ चूँकि पानी ही होता है और बर्फ़ जब पिघलता है तो पानी में ही कन्वर्ट होता है, तो कोई नया पदार्थ नहीं बनता है। तीसरा एग्जाम्पल अगर हम देख लें तो इसका है बादलों का बनना, ठीक है। उसके बाद से जल का आसवन, नमक या चीनी का पानी में घुलना, ठीक है, आयोडीन का ऊर्ध्वपातन। तो ये सारे एग्जाम्पल जो हैं वो भौतिक परिवर्तन के एग्जाम्पल हैं, तो इसको आप ध्यान में रखेंगे, ठीक है। अब इस चीज़ को थोड़ा और भी सटीक पूर्वक समझते हैं कि भौतिक परिवर्तन जो होता है वो उत्क्रमणीय होता है, रिवर्सिबल होता है। इसका मीन्स क्या होता है कि मान लीजिए अगर हम बर्फ़ लें, जैसे कि हमने पहले भी इसके बारे में डिस्कस किया है कि बर्फ़ से बर्फ़ जो है वो पिघलने के पश्चात जो है वो जल बनता है, ठीक है। और उस जल को हम पुनः ज़ीरो डिग्री सेल्सियस तापमान तक ठंडा करने पर वह पुनः बर्फ़ में कन्वर्ट हो सकता है, ठीक है। अर्थात भौतिक परिवर्तन में परिवर्तन के पश्चात बने जो पदार्थ होता है उसको हम पुनः प्रारंभिक पदार्थ में कन्वर्ट कर सकते हैं। यानी कि जो पहले पदार्थ था, बर्फ़ था और उससे जल बना, तो फिर उस जल को भी हम बर्फ़ में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो ये हुआ भौतिक परिवर्तन हमारा। ये उत्क्रमणीय होता है, रिवर्सिबल होता है। तो ये कुछ चेंजेस होंगे जो हम भौतिक एवं रासायनिक परिवर्तन में देखेंगे। तो ये तो हमारा पूरी तरीके से क्लियर हो गया भौतिक परिवर्तन। दूसरा है हमारा दोस्तों रासायनिक परिवर्तन, केमिकल चेंजेस। ये क्या होता है कि वे परिवर्तन जिनमें पदार्थ का रासायनिक संगठन तथा गुणधर्म स्थायी रूप से परिवर्तित हो जाते हैं, अर्थात नए पदार्थ बन जाते हैं, रासायनिक परिवर्तन कहलाते हैं। इसके परिभाषा से ही स्पष्ट है कि वे परिवर्तन जिनके, जिनमें जो पदार्थ का रासायनिक संगठन है तथा गुणधर्म है वो अस्थायी रूप से परिवर्तित हो जाता है, यानी कि फिर से हम उसमें चेंज नहीं कर सकते प्रारंभिक पदार्थ में, अर्थात जो है वो नया पदार्थ बन जाता है, उससे एक न्यू पदार्थ बन जाता है और रासायनिक परिवर्तन कहलाते हैं। अगर हम इसे एग्जाम्पल के तौर पे समझें तो मोमबत्ती का जलना, ठीक है, मैग्नीशियम के तार का जलना, जंग लगना, दूध से दही का बनना, सिरके का बनना। तो अगर सबसे पहले एग्जाम्पल से समझे कि मोमबत्ती का जलना, तो मोमबत्ती जलने के पश्चात जो है वो पूरी तरीके से ख़त्म हो जाती है और जो भी पदार्थ बचता है उससे पुनः हम मोमबत्ती नहीं बना सकते। तो ये चीज़ें हैं जो आप ध्यान में रख सकते हैं। इसको और भी सटीक तरीके से समझें तो रासायनिक परिवर्तन अनुत्क्रमणीय होता है, इनरिवर्सिबल होता है, ठीक है। अर्थात अभिक्रिया अभिक्रिया या परिवर्तन के पश्चात बने जो पदार्थ होते हैं उसको हम प्रारंभिक पदार्थ यानी कि जो पहले पदार्थ था उसके रूप में कन्वर्ट नहीं कर सकते। अगर हम एक और एग्जाम्पल के तौर पे बात करें तो दूध से दही एक बार जो है वो बनाई जा सकती है, दूध से हम दही बना सकते हैं, बट जो दही मिलेगा उससे पुनः हम दूध प्राप्त नहीं कर सकते। तो ये भौतिक परिवर्तन और रासायनिक परिवर्तन में जो है वो कुछ डिफरेंस है कि भौतिक परिवर्तन सबसे पहला डिफरेंस तो यही हो गया कि उत्क्रमणीय होता है, अस्थायी होता है, और रासायनिक परिवर्तन अनुत्क्रमणीय होता है, स्थायी होता है, ठीक है। इसमें जो है वो भौतिक परिवर्तन में जो है वो हम प्रारंभिक पदार्थ से जो नया पदार्थ बनेगा हमारा, वो नया पदार्थ से हम प्रारंभिक पदार्थ प्राप्त कर सकते हैं, और इसमें जो है वो जो नया हमारा पदार्थ बनेगा उससे प्रारंभिक पदार्थ नहीं प्राप्त कर सकते हैं। तो ये कुछ एग्जाम्पल जो है वो डिफरेंस है। और अगर एग्जाम्पल जाते जाते हम देख लें एक बार और, तो भौतिक परिवर्तन का एग्जाम्पल विद्युत बल्ब का जलना, बर्फ़ का पिघलना, जल का आसवन, नमक या चीनी का पानी में घुलना, बादलों का बनना, आयोडीन का ऊर्ध्वपातन। और अगर हम रासायनिक परिवर्तन के एग्जाम्पल की बात करें तो मोमबत्ती का जलना, ठीक है, जंग लगना, सिरके का बनना, मैग्नीशियम के तार का जलना और दूध से दही का बनना। तो I hope आपको ये दोनों चीज़ें बहुत अच्छे तरीके से क्लियर हो चुकी होंगी एंड इससे अगर आपका कोई भी क्वेश्चन बनता है तो आप बहुत आसानी से कर सकते हैं। अब जैसे एक क्वेश्चन कैसे बनेगा आपका कि दूध से दही का बनना निम्न में से कौन सा परिवर्तन है, और वहाँ पे भौतिक परिवर्तन, रासायनिक परिवर्तन और, और ऑप्शन ए और बी दोनों, और चौथा ऑप्शन आपका दे देगा कि इनमें से कोई नहीं। तो अगर आप इन इस टॉपिक को बहुत अच्छे तरीके से देखे होंगे, इस टॉपिक को शेयर किए होंगे आपके दोस्तों में, आपके दोस्त भी इस टॉपिक को बहुत अच्छे से समझे होंगे, तो बहुत आसानी से इस क्वेश्चन का आंसर बता सकते हैं। ठीक है दोस्त, तो वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियोज़ को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों में शेयर कीजिए एंड चैनल पे पहली बार आते हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा आने वाली ऐसी ही प्रिपरेशन से रिलेटेड सारी वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।